Hi viewers, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करने जा रही हूँ एकदम ही इजी, मज़ेदार और हेल्दी नाश्ता। ये है Pizza Paratha. तो देखते हैं Pizza पराठे के लिए इंग्रेडिएंट्स। एक मीडियम साइज़ का प्याज लेना है रफली चॉप करके, Red Capsicum, Yellow Capsicum और Green Capsicum के चार से पाँच क्यूब्स लेने हैं और एक मीडियम साइज़ का गाजर लेना है। इन सारे वेजिटेबल्स को मिक्सी में रफली ग्राइंड कर लेंगे। इसका बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, बस इसे हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे ताकि ये आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए। बस इसे इस तरह से कोर्सली ग्राइंड कर लेना है। यहाँ पर मैंने डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है और इसके लिए मैं चार कलियाँ लहसुन की ले रही हूँ, मीडियम साइज़ की। लहसुन को आटे में कद्दूकस कर लेंगे। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है Homemade Pizza Sauce. इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी Pizza वाले वीडियो में शेयर की है। टू टेबलस्पून Pizza सॉस, स्वाद अनुसार नमक, half teaspoon red chilli flakes और हाफ टी स्पून Oregano. Oregano को दोनों हाथों से अच्छे से मसल कर फिर डालना है। हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर और मैं यहाँ पर Olive Oil यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास Olive Oil ना हो तो आप बटर भी यूज़ कर सकते हो। ट्राई कीजिएगा कि Olive Oil या बटर ही यूज़ करें, इससे Pizza पराठे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ पर मैंने एक Cheese Cube लिया है और इसे इसमें कद्दूकस कर लूँगी। अब जो वेजिटेबल्स हमने कोर्सली ग्राइंड किए हैं वो सारे वेजिटेबल्स इसके अंदर ऐड कर देंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। जो Olive Oil है, चीज़ है और वेजिटेबल्स वो आटे में एकदम अच्छे से मिल जाने चाहिए। जब सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाए उसी के बाद आटा गूंदना है। तो इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके आटा गूंद लेना है। जिस तरह से पराठे का आटा लगाते हैं सेमी सॉफ्ट डो, उसी तरह से Pizza पराठे का भी आटा लगाना है।
बस ये आटा लग कर रेडी है। अब इसमें हाफ़ टी स्पून Olive Oil डाल दूँगी और उसके बाद इसे दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से मसलते रहना है। उसके बाद इस आटे को पंद्रह मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देना है। फिफ्टीन मिनट्स हो गए हैं। अब इस आटे में से लुइया बना लेनी है। बड़े नींबू के साइज़ की लुइया बना लेनी है। सारी लुइया बना लेंगे। पराठा सेकने के लिए तवा गरम करने के लिए रख देंगे और अब पराठे बेल लेने हैं। तो जो लुई है उसे फ्लैटन कर देंगे और सूखे गेहूं के आटे से इसे कोट कर लेंगे और अब इसे बेल लेना है। नॉर्मली आप जिस तरह से पराठे बेलते हो बस उसी तरह से इसे बेल लेना है। ये रेडी है। अब इसे गरम तवे पर सेकने के लिए डाल देंगे। शुरुआत में मैंने फ्लेम स्लो ही रखा है। जब ये पराठा ऊपर से एकदम ड्राई हो जाएगा उसी के बाद इसे पलटना है। अब फ्लेम हाई कर देंगे और इसे दोनों तरफ से सेक लेना है। इसे इस तरह के ब्राउन मार्क्स आने तक दोनों तरफ से सेक लेना है। यहाँ पर मैंने हाफ़ टी स्पून Olive Oil डाला है। इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। पराठे को पलट लेना है और दूसरी तरफ भी हाफ़ टी स्पून Olive Oil डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड करके इसे दोनों तरफ से सेक लेना है। इस तरह के पराठे आप सुबह के नाश्ते में बनाकर खा सकते हो। ये बहुत ही हेल्दी है। बस ये रेडी है, इसे निकाल लूँगी और इसी तरह से बाकी के पराठे भी सेक लेने हैं। जब ये ऊपर से ड्राई हो जाए तो इसे पलट लेना है और हाई फ्लेम पर इसे दोनों तरफ से सेक लेना है। आप Olive Oil के बजाय बटर भी इसमें लगा सकते हो। दोनों तरफ बटर लगाकर इसे सेक लेना है। आप चाहो तो जो चीज़ हमने आटे में कद्दूकस किया है उसके बजाय आप सेके हुए पराठे पर भी चीज़ डालकर खा सकते हो। तो बस ये सारे पराठे रेडी है। Pizza paratha is ready to serve.
Thanks for watching.